सभी स्टूडेंट का स्वागत है Tez Education पर। तो हम आप लोगों के लिए रीजनिंग का टॉपिक लेके आए हैं, डाइस के क्वेश्चन हैं, पासा एवं घन। ध्यान रखें सभी बच्चे, डाइस एवं क्यू के क्वेश्चन हैं। तो काफ़ी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, एक या दो क्वेश्चन अवश्य पूछा जाता है। अब देखें स्टूडेंट, आकृति में कितने घन हैं, तो यहाँ पे एक आपको इमेज शो हो रही है, तो उसमें आपको घन की संख्या पता करना है। तो विकल्प दिए गए हैं दस, बारह, आठ और छः। तो देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पे देखो ऊपर ही में कितना है, एक है। इन दोनों को मिला के कितने हैं, कितने घन हैं, तीन है। कितने हैं, तीन हो गए, ठीक है ना, ध्यान रखें, हो गए। अब देखो सबसे नीचे की पंक्ति में यहाँ पे कितने हैं, सिक्स हो गए। कितने हो गए, सिक्स, सबसे नीचे की पंक्ति में हो गए, क्यों तीन यहाँ पे आगे हैं, तीन इनके पीछे हैं। ध्यान रखें सभी बच्चे। अब आपको क्या करना है स्टूडेंट, यहाँ पे इन सबको ऐड कर दो, सिक्स प्लस के थ्री प्लस के वन, तो यहाँ पे होगा टेन। तो यहाँ पे ये विकल्प होगा, क्योंकि जितने आगे से दिखाई देंगे उतने ही घन होंगे उसके पीछे, ठीक है ना। थ्री डी इमेज में आप लोग देखोगे जब। अब देखें अगला क्वेश्चन, तो देखें सभी स्टूडेंट, जिस पृष्ठ पर दो बिंदु है उसके ठीक सामने वाले पृष्ठ पर कितने बिंदु होंगे, बताएं सभी स्टूडेंट। तो देखो प्यारे बच्चों, हम लोग यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप लोग देख लो पूरे इसमें देखो, दो के विपरीत कौन कौन से नहीं हो सकते, तीन नहीं हो सकता, पाँच नहीं हो सकता और एक नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो दो के विपरीत या तो चार होगा या छः होगा, क्या होगा, चार होगा या छः होगा। अब सुनो बेटा, चार के विपरीत यहाँ पे क्या है, देख लो यहाँ पे क्या है, चार के विपरीत यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हो। देखो दो यहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक है ना, ध्यान रखें। अब यहाँ से दो पाँच और कितना है, दो पाँच और तीन है। अब ऐसे ही इसको चेक कर लो, दो तीन और एक है, ठीक है, हो गया। अब सुनो बेटा, अब आपको क्या करना है, अब यहाँ पे दो है, अब देखो अब इसमें एक है, तो इन दोनों का एक से देख लो, एक एक के बाद में है दो और तीन, यहाँ से एक, यहाँ पे आएगा छः और यहाँ आएगा चार, तो दो के अपोजिट छः आ रहा है, तीन के अपोजिट चार आ रहा है, तो क्या होगा, दो के अपोजिट छः होगा। क्या होगा स्टूडेंट, दो के अपोजिट होगा छः। इन दोनों डाइक के डायग्राम से आ रहा है, जितने डॉट रखे हैं उसको उसकी वैल्यू माने डाइक पे, ठीक है ना, ध्यान रखें। देखो दो से छः आ गया, इन दोनों डायग्राम से आ रहा है, तो दो के अपोजिट क्या होगा, छः होगा, तो इसका डी विकल्प है। कौन सा है, डी विकल्प। अब आ जाएं प्यारे बच्चे, अगला क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है। अब यहाँ पे क्या पूछा गया है, ब्लॉक के छः फलकों को, क्या कह रहा है, ब्लॉक के छह फलकों को नीचे दिखाए अनुसार अलग अलग रंगों में पेंट किया गया है, ठीक है ना। तो आकृति तीन में लाल रंग के ठीक सामने है कौन सा रंग, काय के सामने कह रहा है, लाल रंग के कौन सा है कलर। तो देखें प्यारे बच्चे, सभी के सभी देखो <coughs> यहाँ पे हम लोग लाल रंग के सामने देखेंगे। देखो यदि आप लोग रेड के आगे देखोगे ना तो देख लो गुलाबी है, कौन सा है? रेड, बिल्कुल रेड के बाद देखो इन दोनों में रेड रेड से तुलना करो, रेड के बाद है गुलाबी, पिंक हो गया, फिर है ब्लैक हो गया। अब यहाँ पे रेड ब्लू हो गया, ये क्या है? ब्लू है, बी एल ब्लू लिख लो, और यहाँ पे येलो हो गया। अब यहाँ पे देखो प्यारे बच्चों, लाल रंग के ठीक सामने कौन कौन से हैं, और इसमें आ रहा है क्या? देखो रेड इन दोनों में, इन दोनों में कहाँ से हो रहा है? ब्लैक ऑरेंज ब्लू कुछ है कॉमन, कौन सा है? ऑरेंज है, क्या है? देखो ऑरेंज, ऑरेंज के बाद यहाँ पे है पिंक, क्या लिख लो? पिंक लिख लो। अब लिख लो येलो, क्या लिखोगे? येलो लिख लो। अब देखो बेटा, अब इन दोनों में ऐसे ही ऑरेंज, ऑरेंज के बाद है ब्लू, और यहाँ पे ब्लैक आ गया, ब्लैक है, ठीक है ना। और यह कौन सा था? ब्लू था, कौन सा था? ऑरेंज के बाद जब ब्लैक हो गया और जब ब्लू हो गया, ठीक है ना, ब्लू हो गया। अब यहाँ से बिल्कुल क्लियर दिख रहा है आप लोगों को, क्या दिख रहा है? देखो प्यारे बच्चों, लाल रंग के ठीक सामने, तो रेड के जो ठीक सामने होगा ना प्यारे बच्चों, कौन सा होगा? तो रेड के सामने होगा ऑरेंज होगा। कौन सा होगा? ऑरेंज होगा, ठीक है ना। कौन सा होगा? ऑरेंज होगा, ठीक है ना। ध्यान रखें सभी बच्चे, कौन सा होगा? ऑरेंज होगा। और एक और इसमें कॉन्सेप्ट है, देखो बेटा यहाँ से ऑरेंज आ जाएगा इन दोनों से। देखो अब मैं चेक करके बता देता हूँ, पिंक लिख लो, पिंक पिंक कॉमन है, अब देखना यहाँ पे आ जाएगा पिंक, पिंक के बाद में येलो हो गया, फिर ऑरेंज आ गया। अब पिंक, पिंक के बाद में ब्लैक, और ब्लैक के बाद में कौन सा है बेटा? ब्लैक, ब्लैक के बाद में है रेड है, देखो आ गया रेड, ऑरेंज के अपोजिट होगा रेड होगा, आ रहा है, सबको चेक कर डाला मैंने। तो क्या होगा? लाल रंग के ठीक अपोजिट सामने कौन सा रंग है? ऑरेंज है, कौन सा है? ऑरेंज, इन दोनों से आ रहा है, ठीक है ना। ध्यान रखें, पिंक पिंक से लिखना चालू करें वो तो अपने आप आ जाएगा। सबको चेक कर लिया मैंने। अब आप लोग देखो स्टूडेंट, एक घनी कंटेनर के क्या कह रहा है, सभी छह फलकों में अंदर पैक किए गए उपकरणों की स्थिति को दर्शाते हुए भिन्न भिन्न चिन्ह अंकित किए गए हैं, कौन सा चिन्ह सी के पीछे है? तो देखो स्टूडेंट, यहाँ पे जो पूछा गया है वही हम लोग करने वाले हैं। देखो यदि आप लोग एक्स के विपरीत देखो, एक्स, एक्स के बाद में यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे यह खाली टाइप का ही है, मतलब यहाँ पे पॉलिश टाइप का कुछ भी मान लो आप लोग, ठीक है ना, सब एक जैसा है, ठीक है। तो एक्स के विपरीत क्या हो सकता है? वाई, जेड, ए और सी नहीं हो सकता, ए नहीं होगा ना, वाई होगा ना जेड होगा ना ए होगा ना सी होगा, ए नहीं हो सकता। देखो ये शोर है ना, वाई होगा ना जेड होगा ना ए होगा ना सी होगा, काय के एक्स के अपोजिट, ठीक है। अब देखो बेटा, एक्स के अपोजिट तो क्या होगा? बी होगा, क्या होगा? बी होगा, ठीक है ना।
अब देखें स्टूडेंट, अब आप लोग क्या करें, <clears throat> देखो सी के अपोजिट क्या क्या नहीं हो सकता, सी के अपोजिट एक्स नहीं हो सकता, वाई नहीं हो सकता, ए नहीं हो सकता और बी नहीं हो सकता। तो सी के अपोजिट होगा जेड होगा, क्या होगा, जेड होगा। सी के अपोजिट होगा जेड होगा, क्या होगा, जेड, ठीक है। अब देखें स्टूडेंट यहाँ पे क्या है, एक और तरीका बता रहा हूँ मैं। यहाँ पे ये वाला जो डार्क है ना, इसको कुछ भी मान लो आप लोग, क्या मानोगे, पी मान लो, इसको भी पी मान लो, इसको भी पी मान लो, इसको भी पी है, तो कोई भी दो ले लो। तो सी के पीछे की बात हो रही है, चलो ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको करते हैं। देखो भैया सी से चालू कर लो, कहाँ से, एक्स एक्स, इसमें तो दो कॉमन है। देखो प्यारे बच्चों कहीं से भी कर लो, ये खाली है ना, इसको ऐसे डार्क एरिया है तो उसको मैंने मान लिया वैसे ही। देखो बेटा पी से चालू करो, पी सी एक्स, इसका लिख दिया। अब इसका लिख दो पी ए एक्स। देखो सी के अपोजिट हो गया, सी के अपोजिट यहाँ से तो ये आ रहा है, लेकिन जेड आएगा। देखो अब इन दोनों का देखो यहाँ से सही रहेगा, क्यों, ये एक ही कॉमन है। देखो इन दोनों में यह एक ही कॉमन है, मैंने पी माना था, ये डार्क वाला पी, ये सही रहेगा, इससे सही आएगा, क्योंकि इन दोनों में एक ही कॉमन है। जो कॉमन है उससे चालू करो पी। अब इसका लिखो पी, पी के बाद में क्या आएगा बेटा, देखो पी के बाद में आएगा पी सी और एक्स। अब यहाँ पे पी के बाद में जेड और बी, सी के अपोजिट जेड, बी के अपोजिट एक्स, और यहाँ पे जो हो गया, क्योंकि इन दोनों में केवल एक कॉमन है। ऐसा कॉन्सेप्ट लगाना है कि दोनों में एक कॉमन हो, ठीक है। अब आप लोग देखें अगला क्वेश्चन, बैंगनी के सामने कौन सा रंग है। जब आप लोग बैंगनी के सामने कलर की बात करेंगे ना प्यारे बच्चों, तो देख लो <clears throat> यहाँ पे चित्र ए और बी में आप लोग देखें, यहाँ पे कौन कौन से कॉमन है, रेड और रेड है। कौन सा कॉमन देखना है आपको, रेड, इसमें देख लो, रेड के बाद है ब्लू, फिर है पर्पल हो गया। अब देखो यहाँ पे रेड, रेड के बाद में क्या है, येलो हो गया, येलो के बाद में ब्लू। तो यहाँ पे बैंगनी के सामने कौन सा है कलर, बिल्कुल तो देख लेंगे भैया <clears throat> purple के सामने, काय के सामने, पर्पल के सामने, पर्पल के सामने कौन सा है कलर, तो पर्पल के सामने होगा येलो। देखो ये दोनों कॉमन है, येलो है, कौन सा है, येलो होगा, ठीक है बेटा, कौन सा होगा, येलो होगा, येलो <clears throat> yellow होगा। और देखो इन दोनों में क्या है, देखो यहाँ पे रेड भी है और ब्लू भी है, ठीक है, रेड और ब्लू, रेड और ब्लू कट गया, तो वैसे ही आ रहा है वो। पर्पल के सामने क्या होगा, येलो होगा, वैसे ही आ रहा है। कॉमन कॉमन कैंसिल हो रहे हैं, बात एक ही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बच्चों। कॉमन कॉमन चीज़ों को कैंसिल कर दिया करो, तो इसका जो आंसर होगा ना वह क्या होगा, येलो होगा। क्या होगा, येलो, इन दोनों से ही आ रहा है, ठीक है। <clears throat> Common common चीज़ को कैंसिल कर दिया करो, ठीक है ना स्टूडेंट, ध्यान रखें। अब आप लोग देखो अगला क्वेश्चन, अब यहाँ पे क्या है, किसी दिए गए घन की स्थितियों को देखकर बताएँ कि एक ही फलक के ठीक सामने फलक पर कौन सा अक्षर होगा। तो आप लोग देखें स्टूडेंट, यहाँ पे भी हम लोग वही लगाएँगे क्या। देखो प्यारे बच्चों <clears throat> यहाँ पे देखो ए एफ अलग अलग होना चाहिए, ए एफ यह बिल्कुल ए और ये वाला लगा लो। तो ए के सामने देख रहा है ना, देखो आप लोग इसको इससे लिखो, इसको मान लो पी, इसको मान लो पी, तो यहाँ से लिखो पी से पी, देखो इसका लिख लिया पी सी और डी आ गया, आ गया पी सी डी आ गया। अब ऐसे ही इस वाले का लिख लो, पी से लिख लो पी एफ और ए आ गया। अब आपको पता है ए के सामने कौन सा हो रहा है, ए के सामने डी आ रहा है, यहाँ से कौन सा आ रहा है, ए के सामने आ रहा है डी आ रहा है, ए के सामने होगा डी होगा, बी विकल्प है, कौन सा है, बी विकल्प। अब आप लोग देखें अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, यदि घन बनाने के लिए आकृति में दर्शाए अनुसार कागज को मोड़ा जाए तो आमने सामने के फलकों के जोड़े कैसे होंगे। तो देखें स्टूडेंट कैसे होंगे, मैं बता देता हूँ यहाँ पे। तो बिल्कुल प्यारे बच्चों <clears throat> यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है ना, बिल्कुल देख पा रहे हो सभी बच्चे। तो यहाँ पे आपको जोड़े बनाने हैं। देखो स्टूडेंट, पहले तो देखो ये दोनों कॉर्नर वाले ये दोनों सेम होंगे, हो गए। अब आप लोग क्या करें, देखो जो ट्रायंगल है यह सर्कल के बराबर होगा ट्रायंगल, और जो चतुर्भुज है यह इसके बराबर होगा रोम्बस के, ठीक है ना, ध्यान रखें। तो यह जो विकल्प हो रहा है ना, बी विकल्प में मैच हो रहा है, ट्रायंगल सर्कल के प्लस होगा। देखो जो वाला जो प्लस है वह ये डिवाइड के बराबर है, प्लस डिवाइड के बराबर, और यहाँ पे जो है ना क्वाड्रिलेटरल यह इस रोम्बस के बराबर है, ठीक है ना स्टूडेंट। तो ध्यान रखें कौन सा है, बी विकल्प हो गया, कौन सा हो गया, बी विकल्प हो गया इसका। कैसे क्वेश्चन आते हैं, वह घन चुनिए जो प्रश्न आकृति में दर्शाए अनुसार कागज को मोड़कर बनाया जाएगा। तो बिल्कुल प्यारे बच्चों, अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, देखें सभी स्टूडेंट, यहाँ पे हम लोग करते हैं क्या, देखो प्यारे बच्चों, यदि आप लोग क्या करें, देखो <clears throat> इसका जो आंसर होगा वह कौन सा होगा, कागज को मोड़कर बनाया जाएगा। क्या, कागज को मोड़कर, तो इसका आंसर कौन सा होगा, बी विकल्प होगा। यहाँ पे हम लोग जो क्वेश्चन में जो आकृति दी है ना, क्वेश्चन में जो आकृति दी है, इसको मोड़ने पर हमें कौन सा प्राप्त हो रहा है, बी प्राप्त होगा। इसको आप लोग मोड़ोगे तो कौन सा आएगा, बी विकल्प आएगा, जे वाला। ध्यान रखें सब बच्चे। अब देखें सभी स्टूडेंट अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, नीचे दी गई मुख्य डिजाइन को मोड़कर कौन सा बॉक्स बनाया जा सकता है। तो देखो प्यारे बच्चों, नीचे दी गई मुख्य डिजाइन को मोड़कर कौन सा बॉक्स बनाया जा सकता है।
तो यहाँ पे यह डिजाइन है, इसको हमें क्या करना है, मोड़ना है, ठीक है ना, क्या करना है, मोड़ना है। तो आप लोग जब कागज़ टाइप का मोड़ोगे इस, इस तरीके से तो यहाँ से आएगा सी आएगा। क्या आएगा प्यारे बच्चों, सी आएगा। इसका आंसर कौन सा होगा, सी आएगा, ठीक है ना। जो क्वेश्चन में आकृति दी है उसको आप लोग टर्न करोगे, मोड़ोगे तो सी आंसर प्राप्त होगा हमें। अब आप लोग देखें अगला क्वेश्चन, दी गई प्रश्न आकृति को मोड़ने पर जो घन बनेगा उसे क्या कहेंगे आप सभी बच्चे। तो देखें यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे प्यारे बच्चों, देखो भैया जो क्वेश्चन में दी है उसको आप लोग मोड़ोगे ना, बिल्कुल जो यह क्वेश्चन में आकृति है इसको यदि आप लोग मोड़ते हो तो यहाँ पे आएगी बी। कौन सा आएगा, बी आएगा। इसको आप लोग मोड़ लेना, खोल लेना, ठीक है ना प्यारे बच्चों, ध्यान रखें, इस चीज़ का ध्यान रखा जाए, ठीक है स्टूडेंट। अब हम लोग क्या करें, अगले क्वेश्चन पे देखें, कौन सा अगला क्वेश्चन है। देखो <clears throat> जे प्लस भी है इसमें, ट्रायंगल भी है और ये भी है, ठीक है ना। ऐसे ही आता है यह जो शो होता है, तीन इसके पीछे हैं, तीन इसके आगे हैं। एक पासे की दो स्थितियां दी गई हैं, जब संख्या दो सबसे नीचे होगी तो सबसे ऊपर कौन सी संख्या होगी, बताएं सभी स्टूडेंट। तो देखो प्यारे बच्चों, जब यहाँ पे जो कह रहा है ना, यह एक पासे की दो स्थितियां दी गई हैं, बिल्कुल देने दो। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, देखो इन दोनों में कॉमन कौन सा है, तीन और तीन है, तो तीन से लिखना चालू करो, three five two three one और सिक्स। क्या कह रहा है, दो सबसे नीचे होगी तो सबसे ऊपर कौन सी होगी, तो दो के अपोजिट में क्या आ रही है, छः आ रही है, आ रही है। जो कॉमन है उससे लिखना स्टार्ट कर दिया करो ऐसे क्वेश्चनों में। तो डी विकल्प आ गया, कौन सा आ गया, डी विकल्प आ गया, ध्यान रखें। तो ऐसे क्वेश्चन तो अति महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं, कई बार क्वेश्चन इस प्रकार के, इस प्रकार के पैटर्न के पेपर में हूबहू पूछे जाते हैं। पाँचे के हैं छः फलक, कितने हैं, छः फलक हैं। अब आप लोग देखें A B C D E F A B के नज़दीक है, बी डी के नज़दीक है, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा कॉन्सेप्ट लगाते हैं, किंतु सी के नहीं, ई डी और एफ के नज़दीक है। ए के सामने का फलक है कौन सा, तो देखो भैया ए के सामने का फलक कौन सा है, तो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। देखो यहाँ पे चलो बनाते हैं यही A B C D E और एफ ए बी के नज़दीक हैं, बिल्कुल ए बी के नज़दीक हो गए, ठीक है ना। अब क्या कह रहा है, ए बी के नज़दीक हैं सी डी ई एफ, क्या सी डी ई और बिल्कुल क्या है ई, और इसको एफ मानो और इसको ई मान लो, ठीक है, मान लिया आपने। अब आप सभी बच्चे देखो इस टाइप का बन गया, पैटर्न बन गया जी बिल्कुल, क्योंकि जो क्वेश्चन में कह रहा है हम लोगों ने वही किया हुआ है, ठीक है, बन गया, इस टाइप का बन गया। अब यहाँ से आप लोग ए के सामने की फलक कौन सी है, यहाँ पे आप लोग ए के सामने की फलक देखोगे तो ए के सामने की फलक होगी ई होगी, बिल्कुल होगी ई होगी, होगी सी के सामने की बी है, डी के सामने की एफ है, तो ए के सामने की फलक है ई है। देखो बी डी के नज़दीक है, साफ के कह रहा है क्या, बी डी के नज़दीक है किंतु सी के नहीं।
बी डी के नज़दीक है, किंतु सी के नहीं, तो इसलिए यहाँ पे बी को यहाँ लिखा और सी को ऊपर लिख दिया। ई डी और एफ के नज़दीक है। ई क्या है, देखो ई डी और एफ के, ई डी और एफ के, ठीक है, बात एक ही है, कोई ए के सामने का फलक कौन सा होगा, ए के सामने का फलक होगा ई होगा, तो डी विकल्प है, क्या है, डी विकल्प बनेगा। ठीक है स्टूडेंट, अब आप लोग देखें अगला क्वेश्चन है, आरेख के आधार पर कौन सा अक्षर ए के सामने है। तो बिल्कुल प्यारे बच्चों, तो आप लोग सभी लोग बताएँ इसका सही विकल्प कौन सा है ए बी सी डी में से। तो हम लोग क्या करेंगे प्यारे बच्चों, दोनों में से कॉमन कौन सा है, बी हो रहा है, तो बी से यहाँ से लिखना चालू करते हैं, बी सी और ए, बी डी और ई आ गया। अब आप लोग देखें ए के सामने, ए के सामने ई आ रहा है, आ गया। ए के सामने भैया ई आ रहा है, कौन सा आ रहा है, ए के सामने आ रहा है, ई आ रहा है। ठीक है ना स्टूडेंट, सभी ध्यान रखें, ए के सामने ई आ रहा है। अब आप लोग देखें सभी बच्चे अगला क्वेश्चन, यदि आमने सामने दिए गए बिंदुओं की संख्या के बीच अंतर तीन हो, वह आकृति बताइए जो सही है। तो यहाँ पे आप लोग सभी बच्चे देखें <clears throat> क्या देखोगे यहाँ पे, देखो स्टूडेंट यहाँ पे आकृतियाँ दी गई हैं, ठीक है ना, बिल्कुल। अब हम लोग क्या करेंगे इसमें, यहाँ पे फलकों को देखना है सभी बच्चों को, क्या फलकों को देखो भैया, बिल्कुल देख लेते हैं। देखो यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा दिया है स्कोर, तीन तीन छः ये आठ लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है कितना, दो चार पाँच लिखा है, यहाँ पे दो चार दो छः दो आठ है, बिल्कुल आठ लिखा हुआ है। यहाँ पे देखो यहाँ पे कितना है पाँच, यहाँ पे है चार, और यहाँ पे कितना है दो पाँच और एक छः लिखा हुआ है, आठ आठ लिखा है ज़्यादा, इसमें भी आठ है, तीन छः, इसमें नौ लिखा है, बस ये कैंसिल एक कैंसिल एक कैंसिल, बी आंसर है, क्या है, बी आंसर है, छः से कम है ना, इसीलिए सिक्स से कम है स्कोर वहाँ पे। ठीक है बच्चों, ध्यान रखना है सब बच्चों को। तो आंसर इसका बिल्कुल प्यारे बच्चों कौन सा है, यहाँ पे आंसर है बी विकल्प है, इस वाले पैटर्न से, और वैसे भी कर सकते हो। देखो यहाँ पे क्या है, पाँच जो पांसा दिया है ना, या मौलिक पांसे को दर्शा रहा है। देखो एक और कॉन्सेप्ट बता देता हूँ कौन सा, देखो इससे आगे आंसर एक से और एक और बता रहा हूँ, मौलिक पांसा है, मौलिक पांसे को शो कर रहा है, जे वाला बी वाला कर रहा है। अब यहाँ पे क्या होता है, आमने सामने का, जो आमने सामने रहते हैं ना फलक, ठीक है ना, उनका योग कितना होता है, ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखना, सात होता है, आमने सामने का योग होता है सात। ठीक है, अब हम लोग यहाँ पे सामने वाले फलक पर मान लो पाँच बिंदु है, यहाँ पे पाँच है, तो इसके पीछे वाले फलक पर कितना होगा, इसके पीछे वाले फलक पर होगा कितना, देखो इसको मैं हटा रहा हूँ, ये ध्यान रखें, ऐसे मान लो पाँच है तो इसके पीछे वाले फलक पर कितना होगा, सात माइनस के पाँच, क्या करेंगे, सात माइनस के पाँच बराबर दो होगा।
अब मान लो यहाँ पे है चार, कितना है चार, तो इसके पीछे वाले फलक पर, इस कॉन्सेप्ट को ध्यान रखें, पीछे वाले फलक पर यदि हम लोग कैलकुलेट करेंगे ना तो देखो सात माइनस के चार तो कितना होगा, तीन होगा। तो ऐसे कैलकुलेट करते हैं। तो ऐसे क्वेश्चनों को आप लोग क्या करें, अति महत्वपूर्ण कर लें, स्टार लगा लें, ठीक है स्टूडेंट। अब आप लोग देख लो अगला क्वेश्चन, ऐसा ही यह है। तो बताएं सब बच्चे, यदि घन के सामने की भुजाओं पर अंकित बिंदुओं की विषम संख्या का अंतर छः है तो सही आकृति आपको बतानी है। बताएं सभी स्टूडेंट। तो देखो प्यारे बच्चों, आप यदि यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगाओगे बिल्कुल, तो यहाँ पे लगा डालो भैया और बताओ कि इसका सही विकल्प है क्या। तो देखो यहाँ पे इसको फर्स्ट मान लो कि ठीक है ना, और इसको मान लो सेकंड, इसको मान लो थर्ड मान लिया। देखो सेकंड पे कितने बिंदु हैं, सेकंड पे हैं ग्यारह, और थर्ड पे कितने बिंदु हैं, दो चार छः एक सात हैं, कितने हैं, सात हो गए, ठीक है। और फर्स्ट पे कितने हैं, इस पे एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गए, कितने हो गए, फर्स्ट पे बिंदु हैं नौ हो गए। अब इनको हम लोग कैसे करेंगे, देखो ग्यारह में से यदि नौ बिंदु करेंगे तो दो, ठीक है। <clears throat> यदि आप लोग अब देखो ग्यारह बिंदु में से सात करेंगे तो आएगा चार। अब हम लोग क्या करेंगे, दो प्लस चार बराबर छः आ गया, तो इसका आएगा ए विकल्प आएगा। संख्याओं का अंतर छः है। क्या कह रहा है, यह घन के सामने की भुजाओं पर अंकित बिंदुओं की विषम संख्याओं का अंतर कितना है, छः है। देखो यहाँ पे हम लोगों ने अंतर ही तो निकाला है, ग्यारह माइनस के नौ अंतर, ग्यारह माइनस के सात, ठीक है ना, दो माइनस के एक, देखो इक्वेशन दो में से एक घटाई, बिल्कुल इक्वेशन दो में से तीन घटाई, ठीक है ना, यही किया। तो यह हम लोगों ने जब यहाँ पे कैलकुलेट किया है ना तो बड़ी आसानी से आ गया यह, तो कितना आ गया, छः आ गया। तो यहाँ पे ए विकल्प हो रहा है, कौन सा हो रहा है, ए विकल्प हो रहा है, ठीक है स्टूडेंट। अब आप लोग देख लो अगला क्वेश्चन, एक समान घन के तीन चित्र दिए गए हैं, घन के सभी फलकों पर एक से छः संख्या दी गई है, ऐसी एक आकृति चुनिए जो घन के खोलने पर दिखाई देगी। तो देख लेते हैं स्टूडेंट, आप लोग यहाँ पे देखना सभी बच्चे, यहाँ पे आकृतियों को आपको ओपन करना है बिल्कुल। तो यहाँ पे देखो आंसर की आकृति जे है, दी है चार विकल्प ए बी सी डी दिए हुए हैं बिल्कुल। अब यहाँ पे हम लोग करते हैं सॉल्व। तो देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पे आप लोग देख लो एक से छः संख्या दी गई हैं बिल्कुल, और वैसे भी निकाल सकते हैं, कई सारे तरीके होते हैं। देखो यहाँ पे देख लो, तीन तीन से इन दोनों से देखूँ, तीन से चालू करो, तीन पाँच दो, तीन पाँच एक, तो यहाँ दो एक का आ रहा है। अब इन दोनों से देख लो, कोई ना कोई तो कॉमन होगा, एक के अपोजिट क्या होगा, दो होगा, इसको लिख लो, एक के अपोजिट दो हो गया। अब इन दोनों से निकाल देता हूँ, देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, तीन है, देखो तीन पाँच एक, तीन, चार और उसके बाद दो, एक के अपोजिट दो, पाँच के अपोजिट चार आ गया, आ गया, एक के अपोजिट दो, पाँच के अपोजिट चार। तो इस कॉन्सेप्ट को ध्यान रखो, एक के अपोजिट दो आ रहा है और पाँच के अपोजिट चार आ रहा है और तीन के अपोजिट छः आएगा। और कहीं पे हो रहा है क्या? तो आंसर तो हो गया डी, और कहीं पे सेम नहीं हो रहा, ठीक है। देखो यहाँ छः के अपोजिट तीन हो रहा है, छः के अपोजिट क्या हो रहा है, तीन हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन चार के अपोजिट यहाँ पे देखें आप लोग, यहाँ पे क्या देखें, चार के अपोजिट देखें, क्या देखें, चार के अपोजिट एक हो रहा है, लेकिन यहाँ तो पाँच है। देखो चार के अपोजिट पाँच है, ये हो सकता है, तीन के अपोजिट एक है, दो के अपोजिट छः है क्या, दो के अपोजिट एक है, जे भी गलत हो गया, जे भी गलत हो गया। तो बड़ी आसानी से चेक कर सकते हैं आप ऐसे ही, यहाँ पे एक के अपोजिट चार है, जे गलत हो गया। फटाफट चेक कर लो, बस यही कॉन्सेप्ट है, मैंने कॉन्सेप्ट बता ही दिया सभी बच्चों को। तो ये डी में हो रहा है, आप इन दोनों से निकाल लो, इन दोनों से, दो चीज़ों से इनसे वैल्यू आ जाएगी। फलक के अपोजिट में क्या है, फलक के अपोजिट में जैसी संख्याएं आएंगी उनको यहाँ पे चेक कर लो। चार के अपोजिट पाँच, एक के अपोजिट दो, तीन के अपोजिट छः, दो से ही आंसर आ रहा है, बस आंसर आना चाहिए हम लोगों का, ठीक है। अब देखें सभी बच्चे अगला क्वेश्चन, यहाँ पे क्या पूछा गया है, एक पांसे की तीन स्थितियां दी गई हैं, दिए गए घन के संख्या दो के सामने कौन सी संख्या होने वाली है। तो देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ बहुत ही बेहतरीन लॉजिक। देखो लॉजिक क्या होगा, यहाँ पे पांसा दिया गया है, ठीक है, जो दिया गया है उसको देखें। यदि हम लोग पांसे इन दोनों को लेंगे, इन दोनों में कॉमन सिक्स और सिक्स हो गया भंडारा। देखो सिक्स फोर वन, इसको लिखो सिक्स थ्री फाइव, वन के अपोजिट फाइव, फोर के अपोजिट थ्री हो गया। तो दो के सामने कह रहा है। अब देखो यहाँ पे दो के सामने छः ही तो आ रहा है, एक के अपोजिट यहाँ पे दो मिसिंग है, चार संख्याएं आ गई और छः है, वैसे ही आ गया, कॉमन सेंस लगा के ही आ गया। तो दो के अपोजिट छः होगा, क्यों छः आ गई, केवल दो ही तो मिसिंग है। मिसिंग कितनी है, मिसिंग है दो, मिसिंग है दो, तो दो किसके सामने होगी, छः की। वैसे ही कॉमन सेंस है इन क्वेश्चनों में, तो ध्यान रखना है सभी बच्चों को। अब देख लो आप लोग अगला क्वेश्चन, ठीक है ना बच्चों, बिल्कुल अंतिम क्वेश्चन है इस क्लास का। देखो बाईं ओर दी गई आकृति को बॉक्स बनाने के लिए मोड़ा गया है, दिए गए विकल्पों एक दो तीन चार में से ऐसे बॉक्स को चुनिए जो बने हुए बॉक्स के सदृश हों। बिल्कुल स्टूडेंट इसको सिलेक्ट कर लेंगे हम लोग। देखो कैसे यहाँ पे हम लोग जब मोड़ेंगे ना आकृति, देखो एक को मोड़ो, तीन को मोड़ो और चार को, यदि इन तीनों को मोड़ेंगे ना हम लोग तो यहाँ पे क्या होगा भैया, यहाँ पे आएगा यही वाला, एक तीन और चार को यदि हम लोग मोड़ेंगे तो यही वाला हमें प्राप्त होगा। आप लोग वैसे ही प्रैक्टिकल कर सकते हैं घर पे, ठीक है ना। क्यों होगा, देखो यहाँ पे क्या है आकृति, यहाँ पे डॉट दी है, क्या दी है, जो वाली डॉट है, देखो ये डॉट, जो वाली जो डॉट है ना, आपको पता है कि जी इसके वो होगा, और आकृति ऐसी है डार्क वाली है, डार्क, ये दोनों एक दूसरे के क्या होंगी, विपरीत होंगी। इससे पकड़ में आ रहा है कॉन्सेप्ट, ठीक है, विपरीत होंगी, ठीक है ना।
ये दोनों आकृति क्या है, एक दूसरे के बगल में नहीं हो सकती ये दोनों आकृति, इन चीज़ों का ध्यान रखना है। देखो ये सर्कल है कहीं पे है, ये वाला ये बिंदु रखा है और ये वाला, ये दोनों क्या है, बगल नहीं हो सकती, ठीक है ना। क्या नहीं हो सकती, ये दोनों बगल नहीं हो सकती। देखो क्या होंगी, अपोजिट होंगी, ठीक है स्टूडेंट। तो इन चारों को, इन तीनों को हम लोग यदि करेंगे ना सिलेक्ट तो यही आंसर आएगा सी, एक तीन और चार। बिल्कुल आज की क्लास के सभी क्वेश्चन हो चुके हैं कंप्लीट। तो सभी स्टूडेंट को बिल्कुल इस क्लास को लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा करना है शेयर। और विकास सर की क्लास होती है रात को आठ बजे, तो सभी बच्चे अवश्य ज्वाइन करें। हिंदी की क्लास सिक्स पी एम होती है। बिल्कुल मैं इस क्लास को यहीं पर विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।